Hello everyone, welcome to Tashuacademy. Friend, JUNIOR ASSISTANT exam का जो हिंदी सेक्शन है उसके टोटल साठ क्वेश्चन आने हैं आपके एग्जाम में, और साठ क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं आपके एग्ज़ाम में नंबर गेन करने के। तो फ्रेंड, ये PRACTICE SET 2 है, एक ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको दे दूंगा। तो फ्रेंड, PRACTICE SET 2 शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। फ्रेंड, ये है हमारा PRACTICE SET 2, जिसका पहला क्वेश्चन है ये। तो हम इसके सिलेबस के बारे में थोड़ा जान लें। सिलेबस का नाम है हिंदी प्रज्ञान एवं लेखन। हिंदी के जितने भी टॉपिक हैं वहाँ से सारे क्वेश्चन आपके UPSSSC में पूछे जाते हैं, अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड में पूछे जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस आधुनिक भारतीय भाषा का विकास शौरसैनी अपभ्रंश से नहीं हुआ है? तो शौरसैनी अपभ्रंश से अवधी भाषा का विकास नहीं हुआ है। अवधी भाषा का जो विकास हुआ है वो हमारी है अर्ध, अर्ध मागधी, अर्ध मागधी अपभ्रंश से हुआ है अवधी भाषा का विकास। और बाकी जो हुआ है जैसे राजस्थान, राजस्थानी बोली, खड़ी बोली और ब्रजभाषा, और एक और है पश्चिमी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, इन सबका विकास किससे हुआ है? शौरसैनी अपभ्रंश से हुआ है। बल्कि अवधी का जो विकास हुआ है वो अर्ध मागधी अपभ्रंश से हुआ है। तो फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, कौन सा संयुक्त व्यंजन नहीं है? तो संयुक्त व्यंजन मेरा सा नहीं है, बाकी छा त्र ज्ञा ही हमारा संयुक्त व्यंजन है। संयुक्त व्यंजन जो है दो से मिलकर बनते हैं, तो ये सा जो है हमारा संयुक्त व्यंजन नहीं है। वाग्मय, वाग्मय का संधि विच्छेद क्या होगा? तो वाकधनमय इसका संधि विच्छेद होगा, और वागधनमय जो वांग्मय है वो हमारा कौन सा संधि होगा? व्यंजन संधि होगा, व्यंजन संधि होगा। निश्चल में कौन सी संधि है? तो निश्चल में हमारी विसर्ग संधि है। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सी अशुद्ध वर्तनी वाला है? तो अशुद्ध वर्तनी वाला हमारा है महात्मा। महात्मा कैसे लिखा जाएगा? तो महात्मा ऐसे लिखा जाएगा, महा त मा या, महात्मा ऐसे लिखा जाएगा। कवयित्री सही है, जोसना सही है, बिरहड़ी सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं, लेकिन उसमें कौन सी वर्तनी शुद्ध है? तो शुद्ध आपकी कौन सी वर्तनी है? वाल्मीकि आपकी शुद्ध वर्तनी है। निरपराधी नहीं होता है, निरपराध होता है, निरपराध होता है। परीक्षा नहीं होती है, परीक्षा ये सही होती है, और भीष्म ये सही होता है। सात से नौ हमारा गद्यांश है।
तो गद्यांश जो है, हम पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे फिर आंसर देंगे। मनुष्य गांधी आदि महापुरुष को वाचिक सम्मान दे रहा है, अर्थात क्या क्या दे रहा है? तो अर्थात दे रहा है मात्र वाचिक सम्मान यहाँ पे है। तो उन्हें क्या कह रहे हैं कि बुद्ध हो कि अशोक, गांधी हो कि यीशु महान, सिर झुका सबको, सभी को श्रेष्ठ निश्चय मान। बाकी चीज़ें ये है कि इसमें क्या कह रहे हैं, इसमें ये कह रहे हैं कि जो भी उनको सम्मान दे रहे हैं उनके सम्मान का दिखावा कर रहे हैं। आंसर सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, अमृत रूपी शांति की धार बरसाने पर भी संसार में क्या व्याप्त होता है? तो संसार में अज्ञानता, दुख और अराजकता ही व्याप्त होता है। कब उस स्थिति की आशा नहीं कर पा रहा है जब ज्ञान का प्रकाश फैलेगा। क्वेश्चन नंबर टेन, हिंदी में सर्वाधिक प्रयोग होने वाला विराम चिन्ह कौन सा है? अल्प विराम। अल्प विराम सबसे ज़्यादा हिंदी में प्रयोग होने वाला चिन्ह है। थोड़ी देर के रुकना होता है अल्प विराम में, थोड़ी देर के लिए रुकना होता है वाक्य में। लेकिन उससे कौन सा गुणवाचक विशेषण नहीं है? तो गुणवाचक विशेषण आपका दूसरा नहीं है। दूसरा क्या है? दूसरा मतलब एक संख्या है, संख्यावाचक विशेषण है ये, संख्यावाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण है ये। निम्न शब्दों में कौन सा अरबी शब्द है? तो अरबी शब्द आपका कौन सा है? गरीब। गरीब आपका अरबी शब्द है। सरकार आपका फारसी शब्द है। कालीन आपका तुर्की शब्द है और तंबाकू आपका पुर्तगाली शब्द है। तो इससे आपके क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे, जो हमारे तुर्की, अरबी, फारसी, चीनी, ठीक है, ये कौन से शब्द हैं? तो अरबी शब्द हमारा गरीब होगा, सरकार जो है फारसी शब्द होगा, कालीन जो है तुर्की शब्द होगा और तंबाकू जो है पुर्तगाली सबसे शब्द होगा। तो ये सब एक पेज पे ज़रूर आप नोट कर लें और लर्न करते रहें, जिससे आपके क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। Question number thirteen, question number thirteen में कौन सा सब समूहवाचक संज्ञा नहीं है? तो समूहवाचक संज्ञा कौन सा नहीं है? तूफान। तूफान एक जातिवाचक संज्ञा है, तूफान एक जातिवाचक संज्ञा है। बाकी सभी समूहवाचक संज्ञा। समूहवाचक संज्ञा मतलब क्या? जिस संज्ञा से किसी व्यक्ति या वस्तु के समूह का बोध होता है, किसी व्यक्ति या वस्तु के समूह का बोध होता है, उसे हम समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। सभा, सभा में काफ़ी लोग बैठे होते हैं, दल, दल में भी काफ़ी लोग, गिरोह में काफ़ी लोग होते हैं, बट तूफान एक जातिवाचक संज्ञा है, तूफान एक जातिवाचक संज्ञा है, ना कि समूहवाचक संज्ञा है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से संबंधवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो जो और सो, जो और सो क्या है? संबंधवाचक सर्वनाम है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कौन सा स्त्रीलिंग शब्द नहीं है? तो स्त्रीलिंग और पुल्लिंग से आपको क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे। तो स्त्रीलिंग कौन सा नहीं है? दही। दही हमारा कौन सा है? दही हमारा पुल्लिंग है, पुल्लिंग।
पुल्लिंग है और बाकी सारे स्त्रीलिंग टोपी, प्यास, भूख, ये सारे क्या हैं? स्त्रीलिंग हैं। तो स्त्रीलिंग इसमें कौन सा नहीं था? दही। दही एक पुल्लिंग शब्द है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, नारी का बहुवचन क्या होगा? तो नारी का बहुवचन होगा नारियाँ। नारी का बहुवचन नारियाँ। हिमालय से गंगा निकलती वक्त में कौन सा कारक होगा? तो जब भी अलगाव की स्थिति होती है तो अलगाव में हमारा अपादान होता है, अपादान में से होता है। जैसे बंदर छत से कूदा, हिमालय से गंगा निकलती है, तो ये हिमालय से गंगा का अलगाव हो रहा है, बंदर का छत से अलगाव हो रहा है। तो से में जो विभक्ति आती है, अपादान में जो विभक्ति आती है वो से आती है। और अलगाव के से पेड़ से पत्ते गिरते हैं, तो पेड़ से से विभक्ति आ रही है और पेड़ से पत्ता जमीन की तरफ अलग हो रहा है। ये है अठारह क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह, दो या दो से अधिक धातुओं और दूसरे शब्दों के संयोग से धातु में प्रत्यय लगाने से बनने वाली क्रिया क्या कहलाती है? तो उस क्रिया को हम यौगिक क्रिया कहते हैं। उस क्रिया को हम यौगिक क्रिया कहते हैं। जैसे चलना से चलाना, हंसना से हंसाना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, जिस काल में एक क्रिया का होना दूसरी क्रिया पर निर्भर करता है उसे क्या कहते हैं? उसे हेत हेतु मद भविष्य कहते हैं। हेत हेतु मद भविष्य कहते हैं। आंसर सी सही होगा। जैसे वह आए, वह आए तो मैं जाऊं, वह आए तो मैं जाऊं, ये क्या है? हेत हेतु मत भविष्य क्रिया है। एक क्रिया दूसरी पर निर्भर करती, वो आएंगे तो मैं जाऊंगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number twenty. Question number twenty है कि निम्नलिखित में से अंतःस्थ व्यंजन कौन सा है? तो अंतःस्थ व्यंजन आपका है या, या रा लावा, या रा लावा आपका अंतःस्थ व्यंजन है। इसको हम लोग अर्धस्वर भी बोलते हैं, अर्ध स्वर भी बोलते हैं। अंतःस्थ व्यंजन कौन सा है? यारा लावा। निम्नलिखित में से कौन सा नी उपसर्ग का अर्थ है? तो नी में सारे उपसर्ग हैं, सभी हैं, निषेध है। नी उपसर्ग का अर्थ पूछ रहा है, ना कि उपसर्ग है। तो नी निषेध भी है, अभाव भी है और विशेष भी है, सभी का अर्थ है इसमें निषेध। Question number twenty two, twenty two में कौन सा शब्द तत्सम शब्द है? तो तत्सम शब्द आप देख लीजिए, तत्सम कौन सा है? तो सोना का स्वर्ण होता है, ये तत्सम है, और बाकी सब तद्भव हैं। जैसे सूर्य, कुआं और कपूत, ये सब क्या हैं? ये सब तद्भव हैं। बाकी सारे, बाकी जो है स्वर्ण जो है हमारा तत्सम शब्द है। गीता ने आम खाया में कौन सा काल होगा? तो गीता ने आम खाया, इसमें कौन सा काल होगा? इसमें आसन भूत होगा, आसन भूत होगा। अभी उन्होंने खाया तो बिल्कुल आसन्न भूत होगा। क्रिया समाप्त हो रही है, यानी गीता ने आम खाया है तो आसन्न भूत हो गया क्योंकि कार्य की समाप्ति हो गई है, ठीक है। लेकिन सर कौन सा स्थानवाचक अवयव है? तो स्थानवाचक अवयव यहाँ होगा।
यथासंभव में कौन सा अवयव है? तो यथासंभव में रीतिवाचक क्रिया विशेषण होता है यथासंभव में। और यथासंभव क्रिया विशेषण का जो एग्जाम्पल है, जैसे शायद, शायद, आवश्यक, आवश्यक, यथाशक्ति, यथाशक्ति, धीरे, अचानक, ये सब क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, कौन सा तद्भव शब्द है? तो तद्भव शब्द आपका कौन सा है? तद्भव, तद्भव आपका अमेय है, क्योंकि अमेय तद्भव है और इसका तत्सम अमृत होता है, अमृत, अमृत होता है। बाकी सारे ईट का इष्टिका होता है, उल्लू का उलूक होता है, हाथ का हस्त होता है। तो कौन सा तद्भव है? अमी एक तद्भव है। मुझसे बैठा नहीं जाता क्या है? भाववाच्य है। मुझसे बैठा नहीं जाता। जिस वाक्य में क्रिया, क्रिया अथवा भाव की प्रधानता हो, प्रधानता का बोध होता है तो उसे हम भाववाच्य बोलते हैं। नयन में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो नयन में अन, अन प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। और अन कौन सा प्रत्यय होता है? वो कृदंत प्रत्यय होता है। कृदंत प्रत्यय क्या होता है? जो क्रिया या धातुओं के अंत में प्रयोग होकर जो जो बनते हैं उसे हम प्रत्यय बोलते हैं। विचार में एक लगाने से क्या बनेगा? तो विचार में एक लगाओगे तो वैचारिक बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्न से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो सारा राज उसके लिए थाती था, ये वाक्य शुद्ध है, बाकी सारे अशुद्ध हैं। क्या है? मैं आपके दर्शन करने आया हूँ, आपका नहीं, आपके दर्शन करने आया हूँ। मैं आप पर श्रद्धा करता हूँ, मैं आप पर श्रद्धा करता हूँ, ना कि मैं आपकी श्रद्धा करता हूँ। अभंग एक मराठी छंद है, यहाँ पे प्रकार भी नहीं होगा और होता भी नहीं होगा। अभंग एक मराठी छंद है। मैं आप पर श्रद्धा करता हूँ, मैं आपके दर्शन करने आया हूँ। तो ये तीनों अशुद्ध थे और ये हमारा शुद्ध है। इनमें से कौन सा विशेष नहीं है? तो विशेष कौन सा नहीं है? तो विशेष इसमें से विपन्न नहीं है, विपन्न एक विशेषण है, बाकी सारे विशेष हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, निम्नलिखित में से असंगत का चयन करिए। तो असंगत में से कौन सा असंगत है? जानने की इच्छा रखने वाला होता है जिज्ञासु, जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु होता है, और जानने की इच्छा जिसकी होगी वो जिज्ञासा होगी। जानने की इच्छा जिज्ञासा और जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु, तो ये एक असंगत चयन है। बाकी सारे सही, जो उपकारों को मानता हो कृतज्ञ, जो भविष्य में होने वाले भावी, और जो सब में व्याप्त हो सर्वव्यापी। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, निम्नलिखित में से रासब किसका पर्यायवाची है? रासब जो होता है गधा का होता है, रासब गधा का होता है। गधा के और पर्यायवाची होते हैं, खर होता है, गंधर्व होता है, गंधर्व, धूसर होता है, वेसर होता है, ये सारे उसके पर्यायवाची हैं। कौन सा विशेषण नहीं है? तो विशेषण आपका प्राची विशेषण नहीं है, प्राची एक आपका विशेष है, प्राची आपका एक विशेष है, ना कि विशेषण है, विशेष, विशेष है ये विशेष, और बाकी सारे विशेषण हैं, लोभी, निषिद्ध और भूखा, ये सब आप एक पेपर कॉपी में नोट कर लें। थर्टी फाइव नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा युग संगत विलोम युग्म नहीं है? युग्म संगत विलोम शब्द नहीं है। तो जड़ और स्थावर, जड़ का होता है चेतन, स्थावर का होता है जंगम, बाकी सारे सही हैं। उग्र का सोम, कनिष्ठ का ज्येष्ठ, गरल का क्षुधा। यहाँ पे आप देख लें, जड़ का जो विलोम शब्द होता है चेतन होता है, और स्थावर का जो विलोम शब्द होता है वो जंगम होता है। धीरे धीरे में कौन सा समास है? तो धीरे धीरे में आपका अव्ययीभाव समास है। धीरे धीरे, दिनों दिन, रातों रात, दिनों दिन, रातों रात, बीचों बीच, आमने सामने, ये सारे क्या हैं? ये सारे अव्ययीभाव समास हैं। किस समास का पहला पद संख्यावाचक होता था? द्विगु, जैसे सप्त, सिंधु, नौ ग्रह, ये सारे क्या होते हैं? द्विगु समास होते हैं। Question number thirty eight, Ram ने कहा कि मैं पढ़ूंगा, इस वाक्य में क्या है? तो इस वाक्य में संज्ञा उपवाक्य है कि राम ने कहा मैं पढ़ूंगा। अब मैं क्या करूं, मैं कौन सी वृत्ति है? तो वृत्ति से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें कौन सी वृत्ति है, अब मैं क्या करूं? तो एक संभावना, संभावनार्थक वृत्ति है कि पूछ रहा है, एक संभावना व्यक्त हो रहा है, अब मैं क्या करूं। वक्ताकार होने की संभावना व्यक्त करता है, उसे ही हम लोग, उसे ही हम लोग संभावना वृत्त कहते हैं। और इसका जो चिन्ह होता है, जैसे चिन्ह में ए होता है या ए पे चांद की बिंदी होती है, या बड़ी ऊ पे चांद की बिंदी होती है, जैसे यहाँ करूँ पे देखिए चांद की बिंदी है ना ऊ पे, तो ये इसका सिंबल है कि संभावनार्थक वृत्ति की बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी कि इनमें से कौन सा वाक्य विधिवाचक वाक्य है? तो विधिवाचक वाक्य है कि हम खाना खा चुके हैं, एक विधिवाचक बात बा, वाच्य है। और विधिवाचक वाच्य क्या होता है? किसी बात के होने का बोध जो हो उसे हम विधिवाचक वाक्य कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, निम्नलिखित में से अशुद्ध का चयन कीजिए। तो अशुद्ध इसमें से कौन सा है? अशुद्ध है सी, यह काम आप पर निर्भर करता है, चूँकि यह काम आप पर निर्भर है, कर्ता का यूज यहाँ पे नहीं होगा और बाकी सारी चीज़ें सही हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अग्नि का पर्याय नहीं है? तो अग्नि का पर्याय अनिल नहीं है, चूँकि अनिल जो है वायु का पर्यायवाची है, वायु का पर्यायवाची है। बाकी सारे अनल, कृशानु, धूमकेतु, ये सब क्या हैं? ये सब अग्नि का पर्यायवाची है।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, कौन सा अमृत का, अमृत शब्द का अर्थ नहीं है? तो अमृत शब्द का अर्थ का ब्रह्मा नहीं है, बाकी आपका स्वर्ण, जल, दूध, पारा, अन्न, ये सब क्या है? ये सब अमृत है। निम्नलिखित में से युक्त युक्त विलोम शब्द युग्म का चयन कीजिए। तो युक्त युक्त जो विलोम शब्द का चयन हमें करना है वह है हमारा प्रकाश और तिमिर। ये सही है, प्रकाश का तिमिर होता है और मृत का जीवित होता है, ना कि मृत होता है। मानव का दानव होता है, ना कि राक्षस होता है। और रत का जो होता है वो विरत होता है, ना कि निरत होता है, विरत होता है, ना कि निरत होता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव देख लें अब हम लोग। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है। अविराम और अभिराम और अभिराम का क्रमशः क्या अर्थ है? तो अभिराम का मतलब सुंदर होता है और अभिराम का मतलब लगातार, बिना विराम किए होता है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लगातार मान सकते अविराम का मतलब सुंदर होता है। कुंडलियाँ किन दो छंदों से मिलकर बनती हैं? तो दोहा और रोला से बनती हैं। इनका शॉर्ट फॉर्म आप कर लो रोदो। ये हमारी कुंडलियाँ हैं, यानी दोहा, दो से दोहा और रो से रोदो। तो दोहा और रोला मिलकर बनती हैं। इसमें जो है छः चरण होते हैं। कुंडलियों में क्या होती है? छः चरण होती हैं और चौबीस मात्राएँ होती हैं। छः चरण और चौबीस मात्राएँ। कूप मंडूक होना का क्या मतलब है? कूप मंडूक में सीमित ज्ञान और अनुभव होना होता है। संचारी भाव की संख्या कितनी होती है? तो संचारी भाव हमारे तैंतीस होते हैं, थर्टी थ्री होती है। और प्रेमचंद्र द्वारा लिखित, प्रेमचंद्र द्वारा लिखित कौन सी पुस्तक नहीं है? तो आप ये जान लीजिए, प्रेमचंद द्वारा लिखी पुस्तक ध्रुव स्वामिनी नहीं है। ध्रुव स्वामिनी हमारे जयशंकर प्रसाद की है, जयशंकर प्रसाद ने लिखा है ध्रुव स्वामिनी। बाकी कायाकल्प, रंगभूमि, गोदान, गवन, कर्मभूमि और इनका एक सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन वो इनका पुस्तक जो है वो मंगल सूत्र है, जो इनका अपूर्ण था, कंप्लीट नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्रिया की पूर्णता और नित्यता या समानता आदि की अभिव्यक्ति क्षमता को क्या कहा जाता है? इसको पक्ष कहा जाता है। हिंदी क्रिया के दो पक्ष होते हैं, एक पूर्ण पक्ष होता है, एक अपूर्ण पक्ष होता है। ये दो पक्ष होते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, निम्न से कौन सा मित्र शब्द का अर्थ नहीं है? तो मित्र अर्थ का अर्थ शिव नहीं है, बाकी दोस्त, सूर्य, प्रिय, ये सारे मित्र शब्द के सहयोगी, ये सब सारे मित्र शब्द का अर्थ है, शिव नहीं होता है। सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है, तो इला जो है सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है। इला जो हमारी पृथ्वी का पर्यायवाची है, पृथ्वी का और पर्यायवाची कौन से होते हैं? उर्वी होता है, पृथ्वी होती है, वसुधा होता है, धरती होती है, वसुंधरा होता है। और हम सरस्वती के देखते हैं तो ब्राह्मी, शारदा, भारती, वगीशा, ये सारे सरस्वती के पर्यायवाची हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, वह वाक्यांश, वह शब्दांश अवयव जो किसी शब्द के पहले आकर उनका विशेष अर्थ प्रकट करते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें उपसर्ग होता है, उपसर्ग कहा जाता है। उपसर्ग को पढ़ते दो चीज़ें होती हैं, उपसर्ग शब्द के पहले लगता है और प्रत्यय बाद में लगता है। भिक्षुक शब्द कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? भिक्षुक में उक शब्द लगा हुआ है, भिक्षुक उक लगा हुआ है। लेकिन से कौन सा विशेष शब्द नहीं है? तो विशेष आपका कौन सा नहीं है?
गुण आपका विशेष नहीं है, गुण। गुण का विशेष जो होता है वो गुणवान, गुण एक विशेषण है जिसका विशेष होता है गुणवान या गुणी। तेज का तेजस्वी होता है, क्रोध का क्रुद्ध होता है, क्रोध का क्रुद्ध और घातक का घात होता है। क्वेश्चन फिफ्टी सिक्स, कौन सा विशेषण शब्द नहीं है? तो विशेषण शब्द आपका कौन सा नहीं है? विषाद एक विशेषण शब्द नहीं है, विषाद चूंकि आपका विशेष शब्द है, बाकी सारे विशेषण हैं। स्वास्थ्य, क्षुब्ध, हार्दिक, ये सारे क्या हैं? विशेषण शब्द हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन, जो स्त्री सूर्य ना देख सके उसे क्या कहते हैं? असुर पस्या। वो स्त्री सूर्य ना देख सके उसे असुर पस्या कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट, अमर से क्या है? अमर से एक संचारी भाव है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और संचारी भाव की संख्या कितनी है? थर्टी थ्री है। असंभव शब्द कौन सा समास होता है? तो असंभव में आपका नज नज समास होता है, जिसके सामने आ, अन ये सब लगे होते हैं उनको अस, नज तत्पुरुष बोलते हैं। और खेचर शब्द कौन सा समास होता है? तो खेचर में अलुक होता है समास, अलुक तत्पुरुष होता है खेचर में। और अलुक तत्पुरुष के और धनंजय जैसे हो गया, धनंजय, धनंजय, युधिष्ठिर, ये सारे क्या हो गए? ये सारे अलुक हो गए, अलुक हो गए। तो ये थे फ्रेंड्स सिक्सटी क्वेश्चन टोटल आपके एग्ज़ाम में। और फ्रेंड ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो ज़रूर इसे देखिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आपका सपोर्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में friend. God bless you to all.